अमेरिका में दिए गए राहुल गांधी के बयान पर सियासी विवाद जारी है। भजनलाल शर्मा ने राहुल गांधी के बयान पर पलटवार किया। CM ने सोशल मीडिया पर कहा कि राहुल गांधी जी, आपके द्वारा बार बार विदेश जाकर ही भारत की छवि को धूमिल करने की कोशिश क्यों की जाती है? आपके अमेरिका दौरे पर भारतीय अल्पसंख्यकों की धार्मिक स्वतंत्रता पर बयान ने देश की गरिमा को ठेस पहुंचाई। क्या भूल गए कि 1984 में सिखों के खिलाफ हुए विभत्स दंगों में कांग्रेस की क्या भूमिका थी? भजनलाल शर्मा ने कहा, इतना ही नहीं, आपने आरक्षण की व्यवस्था पर भी टिप्पणियां की जो बिना भारतीय समाज की गहरी समझ के की गई है। क्या ये सिर्फ विदेशी दर्शकों को खुद के बुद्धिमान होने का दिखावा करने का प्रयास है? अपने आप को बुद्धिमान प्रदर्शित करने के बजाय आप देश हित को प्राथमिकता दें। अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर भारत का सम्मान बढ़ाने का काम करें, न कि अपने राजनीतिक एजेंडा साधने का। इससे पहले केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने ट्विटर पर राहुल पर पलटवार किया। अमित शाह के ट्वीट समर्थन में भजनलाल ने राहुल को निशाने पर लिया। अमित शाह ने राहुल गांधी पर पलटवार करते हुए लिखा कि देश विरोधी बातें करना और देश को तोड़ने वाली ताकतों के साथ खड़े होना राहुल गांधी जी और कांग्रेस पार्टी की आदत बन गई है। चाहे जम्मू कश्मीर में जेकेएनसी के देश विरोधी और आरक्षण विदेशी एजेंडों का समर्थन करना हो या फिर विदेशी मंचों पर भारत विरोधी बातें करनी हो।